इस वीडियो में कोल्ड ड्रिंक के बारे में आप ऐसे अमेजिंग यूज़ जानोगे जिसके बारे में सुनकर आप हैरान रह जाओगे। हेलो फ्रेंड्स, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लेना ताकि फ्यूचर में कोई भी amazing and interesting content miss ना कर पाओ। तो चलिए शुरू करते हैं। जले हुए बर्तनों को साफ़ करें। अगर आपके बर्तन जल गए हैं तो उसे साफ़ करने के लिए आप कोल्ड ड्रिंक का यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ, इसके लिए आप जले हुए बर्तनों को एक रात पहले कोल्ड ड्रिंक में डालकर छोड़ दें और उसे सुबह नॉर्मल पानी से साफ़ करके रख दें। बर्तन चमक उठेंगे। फर्श पर लगे तेल के दाग धब्बे हटाने के लिए। फर्श पर लगे तेल के दाग हटाने के लिए भी कोल्ड ड्रिंक काम आती है। बस उस जगह पर थोड़े समय के लिए कोल्ड ड्रिंक डालकर रख दें, फिर देखिए कि ये दाग कितनी आसानी से साफ हो जाते हैं। जूते के सोल में से च्युइंगम निकालने के लिए। अगर जूते के सोल में च्युइंगम चिपक गई है तो उसे आसानी से निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। ऐसे में हम कोल्ड ड्रिंक की मदद ले सकते हैं। बस उस च्युइंगम की जगह कोल्ड ड्रिंक डाल दें और वो आसानी से जूते से निकल जाएगी। चश्मा साफ करने के लिए। हम अपने चश्मे को साफ करने के लिए हमेशा उसे कपड़े से पोंछते हैं, जिसके कारण चश्मे के लेंस पर धूल के कणों से स्क्रैच पड़ जाते हैं। लेकिन क्या आपको पता है, कोल्ड ड्रिंक एक अच्छे ग्लास क्लीनर का भी काम करती है। बस इसे चश्मे के लेंस पर डालें और पानी से धोकर सुखा लें। बालों से च्युइंगम निकालने के लिए। बालों से च्युइंगम निकालना भी बहुत आसान है। आपको बस करना यह है कि 20 सेकंड तक अपने बालों के उस हिस्से को कोल्ड ड्रिंक में डुबाकर छोड़ दें जिसमें च्युइंगम लगी है। बस ये आसानी से निकल जाएगी। फोटोज़ को मिलेगा विंटेज इफेक्ट। फोटोज़ को विंटेज इफेक्ट देने के लिए अगर आप फोटोज़ को एक दो घंटे के लिए ब्लैक कोल्ड ड्रिंक में डालकर रख दें, उसके बाद निकालने पर ये बिल्कुल वैसे बन जाएगी जैसे आपने अपने दादा दादी के एल्बम में देखी होगी। कीड़े मकोड़ों को भगाने के लिए अगर आपके घर में फल, सब्जी और गमले के आसपास बहुत कीड़े और छोटी-छोटी मक्खियां हो रही हैं तो आप उन्हें भगाने के लिए कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बॉल में कोल्ड ड्रिंक भरकर इसके पास रख दें। इसकी मीठी खुशबू कीड़े को अट्रैक्ट करेगी और सभी कीड़े बॉल में मरे मिलेंगे। कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल जंग हटाने के लिए भी किया जा सकता है। एक डिब्बे में कोल्ड ड्रिंक भरकर उसमें जंग लगी हुई चीज़ें कुछ समय के लिए डाल दें, उसके बाद उसे निकाल कर स्क्रब कर दें। आप देखेंगे कि उस पर लगी हुई जंग कितनी आसानी से हट गई है। पुराने सिक्कों को साफ करने के लिए अगर आपको पुराने सिक्के इकट्ठे करने का शौक है तो उन्हें साफ और सुरक्षित रखना भी बहुत ज़रूरी होता है। ऐसे में सिक्कों की सफाई के लिए आप सिक्कों को कोल्ड ड्रिंक में डुबा कर रख दें, थोड़ी देर बाद उसे नॉर्मल रगड़ कर साफ पानी से धो दें, ये चमकने लगेंगे।